Hello guys, welcome to our YouTube channel. तो आज हम बनाएंगे कस्टर्ड। इसके लिए हम हाफ लीटर Milk लेंगे, जिसमें से हम 50 ml Milk को अलग बोल में निकाल लेंगे। इसमें 2 टेबलस्पून custard powder डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे साइड में रख देंगे और बचे हुए Milk को एक वेसल में बॉईल होने के लिए रख देंगे। बॉईल होने के बाद इसमें हम custard powder के मिक्सचर को डाल के धीरे-धीरे चलाते रहेंगे। उसके बाद हम इसमें 4 टेबलस्पून शुगर डालेंगे और इसके टेक्सचर को आप ऐसे चेक कर सकते हैं जैसे मैं इस वीडियो में दिखा रही हूँ। अब इसे हम एक बोल में निकाल लेंगे और ठंडा होने तक वेट करेंगे। अब हम इसमें अपने मनपसंद Fruits डालेंगे। यहाँ पे मैं अनार डाल रही हूँ। इस टाइम आम का सीज़न है, इसलिए मैं आम भी डाल रही हूँ। अब मैं इसमें सेब डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें बनाना भी डाल सकते हैं, मुझे नहीं पसंद है इसलिए मैंने इसमें नहीं डाला है। अब आप इसे ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बादाम डाल रही हूँ। गार्निश करने के बाद हम इसे फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे और बस आपका कस्टर्ड बन के तैयार है। यहाँ पे दो बातें इंपॉर्टेंट है। पहले कि कस्टर्ड बहुत पतला नहीं होना चाहिए, इसके लिए जैसा मैंने वीडियो में टेक्सचर बताया है वैसे आप चेक कर सकते हैं। और दूसरा ये कि हमें कुछ Fruits नहीं डालने चाहिए, जैसे कि pineapple, watermelon, melon. Okay guys, thanks for watching. Next recipe के साथ मिलते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.